आज हम करेंगे Class 9th English का The Man Who Knew Too Much ये चैप्टर Class 9th essay 2 course A के syllabus में है चलिए शुरू करते हैं ये जो स्टोरी है ये एक soldier है जो की training ले रहा है आदमी में training ले रहा है उसकी कहानी है उसका नाम है प्राइवेट क्वेल्च क्वेल्च उसका नाम है और प्राइवेट का ये मतलब है कि अभी वो पूरी training नहीं ले लिए है उसने अभी भी वो training ले रहा है training successful खतम करने को इस chapter में commission बोला गया है कि वो commission है और जब तक वो training ले रहा है उसको बोला है private तो जो author है वो कहता है कि मैंने private क्वेल्च से मैं training डिपो पे मिला था और मुझे पता चला कि उसको हर कोई professor के नाम से जानता है उसको professor इसलिए कहा जाता था कि knowledgeable था और वो अपना knowledge संभाल के नहीं रखता था वो अपना knowledge जितना दिखा सकता है जितना show off कर सकता है वो करता था author बोलता है कि मैं आपको इसका एक incident बताता हूँ हम लोग musketry में training कर रहे थे musketry क्या होता है ऐसी जगा ऐसी training जहाँ पे rifle की training दी जाती है तो musketry में training कर रहे थे पहला lesson था हमारा और हमें एक sergeant थे जो training दे रहे थे उन्होंने कुछ northwest frontier ribbons लगाए होए थे यहाँ पर ribbons का मतलब है कि आपने देखा होगा अलग-लग army men अलग-लग अपने uniform पर अलग-लग labels लगाते हैं तो उसी तरह से इन्होंने northwest frontier ribbon लगाए होए थे Northwest frontier ribbon का यहाँ पर मतलब है कि उन्होंने northwest front मतलब जो अब पाकिस्तान का हिस्सा है वहाँ पर भी services अपनी दी थी तो बहुत experience थे और वो बता रहे थे कि service rifle जो होता है service rifle वो किस तरह से काम करता है तो उन्होंने कहा कि यह जो muzzle velocity होती है वो समझा रहे थे वो velocity जिस पर की bullet गन से निकलती है वो 2000 feet per second होती है सो बहुत ज्यादा velocity होती है और उसी वकत group में students के group में से किसी ने आवाज लगाई कि 2000 नहीं 2440 feet 2440 feet per second और यह कौन था यह वो ही था प्रोफेसर और प्रोफेसर का नाम क्या था प्राइवेट क्वेल्च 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 सो तो सर्जेंट ने कुछ ज्यादा उन्होंने जो students से उनसे अलगला questions पूछे इस hope में कि वो कुछ बच्चों से बदला ले लेंगे उन बच्चों से जिनको ऐसा लगता है कि कुछ ज्यादा ही knowledge है और जितने भी questions थे वो ज्यादा तर end में आके प्राइवेट क्वेल्च के बास ही आ जाते थे जिनने हम professor भी कहते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं sergeant उनसे बदला लेना चाहते थे क्योंकि वो भीज में टोक रहे थे सो जितने भी सवाल पूछे sergeant ने उन सब का answer प्राइवेट क्वेल्च ने दे दिया चाहे वो technical definition हो, rifle के part हो, कैसे उसको use करना है ये सारी चीज़े professor को याद थी sergeant ने पूछा तुम्हें कोई training मिली हुई है क्या पहले तो professor की एक बहुत important line है वो कहते थे कि जब भी ऐसा कोई उन से सवाल पूछता था तो हमेशा इसी तरह से answer देते थे it's all a matter of intelligent reading मतलब अगर आप सिरफ पढ़ते रहें intelligently समझ कर तो आपको और कुछ नहीं चाहिए बाकी जो हम लोग जो narrator के side से जो लोग training ले रहे थे उनको एक बात तो समझ में आगे कि ये हमसे बहुत आगे है इसके पास दिमाग है और इसको बहुत जल्दी commission मिल जाएगी commission का मतलब अभी मैंने बताया था कि इसको बहुत जल्दी इसकी training खतम हो जाएगी और ये army में soldier बन जाएगा ये जो professor था इसने अपना ambition पूरा करने के लिए कि अपनी training खतम करके soldier बनने के लिए बहुत मैनत करी वो training manuals जो books होती थी training से related उनको वो लोगों से लेता था उधार रीपे या फिर थोड़ी देर के लिए पढ़ने के लिए दे दो इस तरह से और सारी रात बैट बैट कर उनको पढ़ता था और उसके बाद वो क्या करता था instructor से जो भी उनको पढ़ा रहे हैं उनसे फिर बहुत सारे doubt पूछता था और जब marches होते थे आपको पता है march past होता है school में भी sports day में वैसे भी तो उसमें वो ठकता नहीं था उसके अंदर इतनी energy थी कि वो पढ़ता भी था और बाकी सारी चीजों में भी वो बहुत बढ़िया था जैसे ऐसे आगे time बढ़ता गया उसने अपने जितने भी colleagues थे जो बाकी लोग training ले रहे थे उनको वो अपना सारा knowledge बताता था जैसे कि अच्छा तुम्हें पता है क्या ऐसे भी होता है so इस तरीके से वो अपना knowledge बांडता रहता था बताता रहता था पहले तो बच्चों को वो चीज अच्छी लगी बच्चे नहीं जो वहाँ पे soldiers थे उनको वो चीज अच्छी लगी लेकिन बाद में सारे लोगों को उस चीज से डर लगने लगा क्योंकि अगर आपके पास कोई आए और आपको हमेशा अपने बारे में और अपने knowledge से बताता रहे तो थोड़े दिन में आप बोर हो जाओगे या फिर आप परेशान हो जाओगे तो लोगों ने उसके उपर joke करना शुरू कर दिया प्रोफेसर को उससे फरक नहीं पड़ा वो अपना काम करता रहा अगर कोई भी training में soldier, कोई भी mistake करता था तो प्रोफेसर publicly उन सब के सामने अरे ऐसे नहीं होता, तुम्हें करना नहीं आता, मैं तुम्हें बताता हूँ तो उनको वो publicly correct करता था which was not a very good habit तो हर जगा पे उसका ये तरीका था कि तुम्हें नहीं आता, मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे करते हैं let me show you या फिर अरे तुम्हें नहीं आता, मैं तुम्हें बताता हूँ तुम अपनी rifle खराब कर दोगे तो हर चीज में उसका जो ये knowledge मांटना था ये बहुत जयदा हो गया था जितने भी वहाँ पे soldiers थे उन सबको ये लगता था कि उपर अगर sky में कोई aircraft जा रहा है तो उसे दो मिनिट में उसका model पहचान लेंगे एक दिन क्या हुआ एक उपर से plane जा रहा था और professor ने बस उसे दूर से ही देखा और कहा कि अच्छा ये तो North American Harvard trainer है और ये मुझे इसलिए पता चल रहा है क्योंकि इसकी जो engine की आवाज है वो बहुत ज़दा harsh है बहुत ज़दा खराब सी है और जो आगे air screw लगा होता है उसका जो speed है वो भी बहुत ज़दा high है तो कुछ इस तरह का plane होता है North American Harvard trainer इसकी engine की आवाज बरी harsh होती है और जो इसके जो आगे जो punk होता है वो बहुत fast चलता है तो professor ने जब ये बात कही तो बाकी लोग अचंबे में रहे गए कि इतनी दूर से इतनी उचाई से उसने दूर से पहचान लिया कि ये कौन सा plane है फिर एक ऐसी घटना हुई एक summer afternoon में जिसने professor की life को जिन्दगी भर के लिए बदल दिया हुआ क्या कि एक और trainer थे Corporal Turnbull Corporal Turnbull बहुत important नाम है याद रखेंगे हम ये hand grenade पे training दे रहे थे आप सबको पता है hand grenade क्या होता है तो professor Turnbull उनको hand grenade के बारे में बता रहे थे एक तरह सब bum होता है आपको पता होगा और इसमें ये liver खींच के ये bomb fang दिया जाता है पूरी story समझने के लिए आप part 2 इस video का देख सकते हैं आपको ये जो video चल रहा है इसको click करना है इसके अलावा आप हमारे channel को अगर subscribe करते हैं तो हम future में और बहुत सारा study material लाने वाले हैं तो channel को subscribe करना मत भूले थेंक यू आज हम करेंगे class 9th English अबढ़ी लग्यार वाले हैं क्यों ए सकत्रावाद सम्वाद कोष्ड़ कोष्ड़ क्यों अज इस वाले हैं